नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। भारतीय जनता पार्टी ने मध्यप्रदेश के जरिए तीन राज्यों की राजनीति को साधने का काम किया है। ये राज्य हैं Uttar Pradesh, बिहार और हरियाणा। इन तीनों राज्यों में आपको मालूम है कि यादव पॉपुलेशन अच्छी खासी है। यादवों की जनसंख्या खास तौर से Uttar Pradesh और बिहार में, उसके बाद वो हरियाणा में भी। तो इन तीनों राज्यों की राजनीति को साधने के लिए यादव मुख्यमंत्री बनाया मध्यप्रदेश में। मध्यप्रदेश में पिछड़ा वर्ग से किसी को बनाना था तो किसी का भी चुनाव हो सकता था। यादव मुख्यमंत्री Uttar Pradesh में बन नहीं सकता था, बिहार में बन नहीं सकता और हरियाणा में भी नहीं बन सकता या नहीं बनाना चाहती पार्टी। लेकिन संदेश यादव मतदाताओं को देना था, यादव समाज को देना था। इसलिए मध्यप्रदेश जैसे महत्वपूर्ण और बड़े राज्य में यादव समाज से मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाया। किसी को उम्मीद नहीं थी। माना जाता है कि वो संघ के पूर्व पदाधिकारी सुरेश सोनी के शिष्य माने जाते हैं, उनके बहुत करीबी हैं। उन, उनकी भी भूमिका उनको मुख्यमंत्री पद तक पहुंचाने में हो सकती है, लेकिन ये पार्टी का निर्णय है। पार्टी ने सामाजिक समीकरण को ध्यान में रखकर ये फैसला लिया और सबको चौंकाया। किसी किसी के दिमाग में, किसी के मन में मोहन यादव का नाम नहीं था। तो एक बात तो ये पार्टी ने साबित की कि भारतीय जनता पार्टी ही एकमात्र इस देश की पार्टी है जहां कोई सामान्य कार्यकर्ता भी मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री बनने की सोच सकता है, सपना देख सकता है और उस सपने को साकार कर सकता है। मोहन यादव कल तक जो है वो एक अज्ञात व्यक्ति थे, हालांकि तीन टर्म के एमएलए हैं, शिक्षा मंत्री थे शिवराज सिंह चौहान की, की सरकार में, लेकिन उन, उनकी अपनी कोई प्रोफाइल स्टेट लेवल की थी नहीं और अचानक उनकी प्रोफाइल नेशनल लेवल की हो गई। अब आप इससे समझिए कि संगठन जब नेता बनाता है तब वो किस तरह से किसी एक व्यक्ति को फर्श से अर्श पर पहुंचा देता है। मोहन यादव के साथ ऐसा ही हुआ और अब आप देखिएगा आने वाले दिनों में उनकी भूमिका मध्यप्रदेश तक सीमित नहीं रहेगी। अब इसका असर क्या होगा Uttar Pradesh, बिहार और हरियाणा में। हरियाणा में, हरियाणा से शुरू करते हैं। हरियाणा में जो राव इंद्रजीत का परिवार है, उनके पिता भी बड़े नेता थे हरियाणा के, यादव समाज से आते हैं।
उनका ब्लैकमेल भारतीय जनता पार्टी के लिए ख़त्म हो जाएगा। कांग्रेस से आए हैं और लगातार भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बनाते रहे हैं कि उनके लोगों को टिकट मिले, उनको टिकट मिले, उनको मंत्री बनाया जाए। उस दबाव को एक तरह से न्यूट्रलाइज कर दिया है बीजेपी ने कि हमारे पास अपना यादव नेता है और हमें उधार के यादव नेता पर पूरी तरह से निर्भर या उसके दबाव में ब्लैकमेल नहीं होना है। तो सबसे पहला असर जो है वो हरियाणा पर पड़ेगा। इसलिए कह रहा हूँ कि हरियाणा विधानसभा का चुनाव इन तीनों राज्यों की तुलना में सबसे पहले होने वाला है। 2024 में अक्टूबर नवंबर में हरियाणा विधानसभा का चुनाव होगा, 2020 में बिहार विधानसभा का चुनाव होगा और Uttar Pradesh विधानसभा का चुनाव तो अभी काफ़ी दूर है, 22 में हुआ है, 27 में होगा। लेकिन फ़र्क किसको पड़ता है हरियाणा में? राव इंद्रजीत के परिवार के अलावा। अब आप देखिए कि फ़र्क पड़ता है, Uttar Pradesh पर आ जाइए तो अखिलेश यादव के लिए। अखिलेश यादव के लिए ये फैसला भारतीय जनता पार्टी का इससे बुरे समय में नहीं आ सकता था। अखिलेश यादव इस समय उनकी पार्टी जो है लगातार चुनाव हारने का एक रिकॉर्ड बना चुकी है। वो 2014 का लोकसभा चुनाव हारे, 17 का विधानसभा चुनाव हारे, 19 का लोकसभा चुनाव हारे, 22 का विधानसभा चुनाव हारे, चार चुनाव बड़े तो ये हारे, उसके अलावा पंचायत और स्थानीय निकाय के चुनाव हारे। तो कुल मिलाकर छः चुनाव अखिलेश यादव के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी लगातार हार चुकी है। ऐसा भी नहीं कि बीच में जीत मिली हो, लगातार हार चुकी है और सातवीं हार के मुहाने पर खड़ी है और आठवीं हार भी तय ही है, यानी 2027 का विधानसभा चुनाव। हालाँकि अखिलेश यादव के लिए अब लड़ाई वो मानते थे विधानसभा चुनाव के बाद कि उनकी असली लड़ाई जो है 2027 की होगी, वो उसी की तैयारी करेंगे। 2024 में वो मानते हैं कि मोदी को रोकना संभव नहीं है, लेकिन अब अगर सरवाइव करेंगे 2024 में, तब 2027 में लड़ने लायक रहेंगे। अभी तो सर्वाइवल का सवाल आ गया है। अभी तक उनके, उनका जो कोर वोट था मुस्लिम और यादव, उस पर कोई हमला नहीं था, उसको कोई खतरा नहीं था। उनके सामने लक्ष्य था कि इस मुस्लिम और यादव जो उनका कोर वोट है उसमें और वोट कैसे जोड़ें जिससे वो अपनी ताकत बढ़ा सकें। तो ताकत बढ़ाने के लिए और वोट तो जोड़ नहीं पाए, जिनसे गठबंधन किया वो टूट गया, बसपा से गठबंधन किया 2019 में टूट गया, ओम प्रकाश राजभर से गठबंधन किया वो टूट गया, विधानसभा चुनाव खत्म हुआ और गठबंधन खत्म हो गया।
जबकि ओम प्रकाश राजभर ने 2022 के चुनाव में सबसे ज़्यादा मदद की, सबसे ज़्यादा फ़ायदा पहुंचाया समाजवादी पार्टी को। कम से कम 25 से 30 सीटें जिताने में मदद की अखिलेश यादव की पार्टी को। इसके बावजूद उनका महत्व अखिलेश यादव नहीं समझ सके। उनको और कुछ देना तो छोड़िए, सम्मान भी नहीं दे पाए। तो ज़ाहिर है कि ऐसे में व्यक्ति जो है, अगर उसको कुछ सब्सटेंशियल नहीं मिल रहा है, उसको ठोस रूप से कुछ नहीं मिल रहा है, न राजनीतिक रूप से, न सत्ता में, चूँकि सत्ता में है नहीं तो सत्ता में हिस्सेदारी का कोई सवाल नहीं है। और उस, उसके अलावा अगर प्रतिष्ठा भी न मिले, सम्मान भी न मिले तो क्यों साथ रहना चाहेगा? फिर ओम प्रकाश राजभर जैसा व्यक्ति जो हर समय अपना फ़ायदा देखता है कि कहाँ रहने से उनका भाव ज़्यादा बढ़ेगा। तो उनको नज़र आया कि अब समाजवादी पार्टी से उनको कुछ मिलना नहीं है तो उन्होंने समाजवादी पार्टी के खिलाफ स्टैंड लेना शुरू किया और अब अब जो है एनडीए का एक तरह से अनौपचारिक रूप से हिस्सा बन चुके हैं, औपचारिक रूप से घोषणा होना बाकी है। वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कब उनको Uttar Pradesh मंत्रिमंडल में जगह मिलेगी। कब मिलेगी, नहीं मिलेगी मुझे नहीं मालूम, लेकिन इतना तय है कि वो लोकसभा चुनाव तक कम से कम भारतीय जनता पार्टी के साथ रहेंगे, इस बात की बड़ी प्रबल संभावना है। हालाँकि ये प्रेडिक्ट करना, ये भविष्यवाणी करना ओम प्रकाश राजभर के बारे में खतरे से भरा हुआ है, फिर भी मैं कह रहा हूँ कि उनके सामने विकल्प नहीं है। जिस तरह से उन्होंने अखिलेश यादव के खिलाफ बोला है और अखिलेश यादव ने जिस तरह से उनको दुत्कारा है, उसके बाद दोनों के साथ मिलने की 24 में संभावना कम दिखाई देती है। 27 के बारे में अभी कुछ नहीं कह सकते। 27 में बड़ा समय है और दोनों को 24 में अपनी अपनी हैसियत पता चल जाएगी, इसलिए 27 के बारे में अभी से बात करने का कोई मतलब नहीं है। लेकिन अखिलेश यादव का जो पीडीए पीडीए कर रहे थे, वो पीडीए तो पिट गया। पीडीए यानी पिछड़ा दलित और अल्पसंख्यक, ये एक नया समीकरण वो बनाने की कोशिश कर रहे थे। पिछड़ा से मतलब है यादव के अलावा तो और कोई पिछड़ा उनके साथ आने वाला नहीं था। दलित को जोड़ना चाहते थे, बड़ी कोशिश कर रहे हैं वो, खासतौर से विधानसभा चुनाव के बाद से। उससे पहले से शुरुआत की थी, लेकिन उसके बाद से बहुत तेज़ी से लगे हुए हैं। उनको लगा कि मायावती की पार्टी, बहुजन समाज पार्टी का ग्राफ लगातार नीचे गिर रहा है, तो दलित वहाँ से निकलकर उनके साथ आ सकता है। लेकिन ज़मीनी सच्चाई ये है कि ज़मीन पर लड़ाई यादवों और दलितों की है। ऐसे में इसका जो है एम्पेरिकल एविडेंस है। 1993 में अलायंस हुआ मुलायम सिंह यादव और कांशी राम का, इतना बड़ा अलायंस हुआ, फिर भी वो कारगर नहीं हुआ, पूरा वोट ट्रांसफ़र एक दूसरे को नहीं हुआ। फिर उसके बाद 2019 में लोकसभा चुनाव के लिए अलायंस हुआ दोनों के बीच में, दोनों पार्टियों के बीच में, और उस समय भी वोट ट्रांसफ़र नहीं हुआ। यानी दलित समाज जो मायावती का समर्थक है, वो अखिलेश यादव की पार्टी को वोट देने के लिए तैयार नहीं है। और अखिलेश यादव का जो यादव मतदाता है, वो बहुजन समाज पार्टी के उम्मीदवार को वोट देने के लिए तैयार नहीं है। तो फ़र्क क्या पड़ा 2019 में? मुस्लिम वोट बहुजन समाज पार्टी को मिल गया, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी जहां जहां भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मजबूत नजर आई, मुसलमानों ने बसपा को वोट दिया। यही फ़र्क पड़ा 2019 में, इसलिए बहुजन समाज पार्टी 10 सीटें जीत गई। लेकिन कोई एडिशन नहीं हुआ वोट में समाजवादी पार्टी के, इसलिए समाजवादी पार्टी की पाँच की पाँच सीटें रह गई। 2014 में भी पाँच सीट जीते थे और 2019 में भी पाँच ही सीट जीते। इस बार और कम होने की उम्मीद है। तो पहली बार समाजवादी पार्टी का जो कोर वोट है, मुस्लिम यादव वोट, वो खतरे में पड़ गया है। अखिलेश यादव को डर है इस बात का कि पहले कर्नाटक फिर तेलंगाना में जिस तरह से मुसलमानों ने कांग्रेस का साथ दिया है, Uttar Pradesh में भी ऐसा हो सकता है। उतने बड़े पैमाने पर नहीं होगा, लेकिन थोड़ा भी खिसकता है मुस्लिम वोट कांग्रेस की तरफ तो क्या उसका असर होता है, ये उन्होंने 2009 में देखा होगा। 2009 में कांग्रेस को लोकसभा की 22 सीटें मिली थी, लेकिन उस समय भारतीय जनता पार्टी अपने सबसे कमज़ोर अवस्था में थी, तो इसलिए जो है वो 22 सीटें मिल गई थी, लेकिन समाजवादी पार्टी का बड़ा नुकसान हुआ था। इस बार उससे बड़ा नुकसान होगा अगर मुस्लिम वोट कांग्रेस की तरफ झुकता है Uttar Pradesh में। तो अखिलेश यादव के सामने एक तरफ कुआं, एक तरफ खाई है, बचाव का कोई रास्ता दिख नहीं रहा है। वो इस तरह से उनकी हालत ऐसी है कि पूरे घर में चारों तरफ आग लगी हुई है, बीच में वो है, निकलने का कोई रास्ता नहीं है और कोई निकालने वाला आ भी नहीं रहा है। तो अखिलेश यादव की राजनीति जो 2027 में उनका राजनीतिक भविष्य तय होने वाला था, वो लगता है 2024 में ही तय हो जाएगा। कोर वोट उनका अगर खिसका तो उनकी स्थिति बहुजन समाज पार्टी से भी बदतर हो जाएगी और 2024 में ही हो जाएगी। 2027 तक का इंतज़ार करने की उन्हें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी तरह से बिहार में आ जाइए। बिहार में जाति की गणना कराने के बाद ए, एक जो नया नैरेटिव बनाने की कोशिश हुई है, उसमें जो संख्या आई है उसमें यादवों की और मुसलमानों की संख्या ज़्यादा आई है। और यादवों और मुसलमानों की संख्या ज़्यादा आने का मतलब है कि अति पिछड़ों के लिए खतरे की घंटी है। अगर बीजेपी आरजेडी के यादव वोट में सेंध लगाती है, जो कि मेरी नज़र में बहुत मुश्किल है, बिहार में आरजेडी के साथ यादव रहेगा और मुसलमान भी रहेगा, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो पढ़ा लिखा युवा यादव है, लोकसभा चुनाव में उसकी सोच बदल सकती है। विधानसभा चुनाव में वो तेजस्वी यादव के साथ रहेगा, इसमें मुझे कोई शंका नहीं है। लेकिन लोकसभा चुनाव में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने लिए वोट मांगने जाएंगे तो यादव मतदाताओं, खासतौर से युवा और शिक्षित जो यादव मतदाता हैं, उनके मन में ज़रूर ये ये प्रश्न होगा कि वो तेजस्वी यादव के साथ जाएँ या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ जाएँ। किधर जाने में उनका फ़ायदा है, उनके समाज का फ़ायदा है, उनके प्रदेश का फ़ायदा है और देश का फ़ायदा है। ये इन प्रश्नों पर विचार करेंगे तो मुझे लगता है कि बड़ी संख्या में ऐसे मतदाताओं में से एक एक बड़ा चंक जो है वो भारतीय जनता पार्टी की ओर आ सकता है। ये जो छवि बनाने की कोशिश बिहार में और Uttar Pradesh में की गई थी कि बीजेपी यादव विरोधी है, mohanyadav को मुख्यमंत्री बनाकर उस छवि को पूरी तरह से तोड़ दिया है बीजेपी ने। अब उन, उसके विरोधियों के लिए ये छवि बनाना या इस छवि को और मजबूत करना बहुत ही कठिन, बल्कि मैं तो कहता हूँ लगभग असंभव सा होगा। अब यादव मतदाता बीजेपी के प्रति भले ही वोट दे ना दे, उतना होस्टाइल तो नहीं रहेगा, खासतौर से mohanyadav के मुख्यमंत्री बनने के बाद। जब mohanyadav चुनाव प्रचार के लिए Uttar Pradesh और बिहार जाएँगे तो यादव मतदाता उनके प्रति आक्रामक होगा, उ-, उनके प्रति उसके मन में वितृष्णा का भाव होगा, ऐसा तो मुझे नहीं लगता है। वो उनके कहने से या उनकी अपील पर बीजेपी को वोट देगा या नहीं देगा, ये अभी तय होना बाकी है। लेकिन इतना है कि वो आक्रामकता जो है बीजेपी के खिलाफ, कम से कम यादव मतदाताओं में जो पढ़े लिखे और, और युवा हैं उनमें कम तो ज़रूर हो जाएगी, ख़त्म भले ना हो। तो ये जो परिवर्तन है इसका असर केवल एक चुनाव तक देखे, अगर देखने की कोशिश करेंगे तो शायद गलत नतीजे पर पहुंचेंगे। इसका चु-, इसका असर जो है आने वाले कई चुनावों में आपको धीरे-धीरे दिखाई देगा, क्योंकि कोई भी सामाजिक परिवर्तन, कोई भी सामाजिक समीकरण एकदम से नहीं बनता, उसको बनने में, बनाने में समय लगता है। और किसी भी सामाजिक समूह का किसी दूसरी पार्टी के साथ जिसके प्रति वो होस्टाइल रहा है, उसके साथ आने में पहला स्टेज होता है कि होस्टिलिटी खत्म हो जाए, आक्रामकता जो है वो, वो खत्म हो जाए। उसके बाद दूसरा स्टेज आता है समर्थन का। तो मुझे लगता है mohanyadav के को मुख्यमंत्री बनाने से बीजेपी ने पहला स्टेज पार कर लिया है। दूसरा स्टेज कब पार होगा ये मैं नहीं जानता, लेकिन वो दूसरा स्टेज भी पार होगा ये, ये मुझे निश्चित लगता है। उसकी सबसे बड़ी वजह केवल mohanyadav को मुख्यमंत्री बनाना नहीं, जिस तरह से akhileshyadav और tejashwiyadav राजनीति कर रहे हैं, जो उनकी छवि है, एक अगंभीर नेता की, एक ऐसे दोनों की छवि ऐसी है जो राजनीति के प्रति बहुत गंभीर नहीं है, बहुत संवेदनशील नहीं है और उनकी राजनीतिक समझ पर भी सवाल है। उनकी सारी ताकत उनका कोर वोट यादव और मुस्लिम वोट है, उसके बिना उनकी कोई हैसियत नहीं है। दोनों परिवारवादी हैं, दोनों पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं, तो ऐसे में उनकी राजनीति बहुत लंबी चलेगी ऐसा दिखाई नहीं देता। ये सब देखते हुए, इन बिंदुओं पर विचार करते हुए भारतीय जनता पार्टी ने तय किया कि मध्य प्रदेश से तीर चलाओ, जो तीर ए, एक साथ तीन निशाने साधे, हरियाणा, Uttar Pradesh और बिहार। अब इस तीर का असर कितना होगा, इसका प्रभाव कितना होगा, ये 2024 के लोकसभा चुनाव से पता चल जाएगा और उसी से तय होगा कि आगामी विधानसभा चुनाव में इन तीनों राज्यों में इसका कितना असर होगा। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।